नमस्कार, सत्याग्रह डॉट कॉम पर आपका स्वागत है। मैं हूं आशिता सेठ और आप देख रहे हैं 7 दिन। इस कार्यक्रम में हम जानेंगे अलग-अलग क्षेत्रों से आई इस सप्ताह की सबसे बड़ी खबरों के बारे में और ये भी कि क्यों आरटीआई के दुरुपयोग की जो आशंका मुख्य न्यायाधीश को है उसे मोदी सरकार सही नहीं मानती। 7 दिन में हम ये भी जानेंगे कि इस सप्ताह रिलीज हुई फिल्म दबंग 3 कैसी है और इसमें हम उन लोगों में से एक के बारे में भी चर्चा करेंगे जो पिछले सप्ताह सबसे चर्चित रहे। 7 दिन में सबसे पहले जानते हैं राजनीति से जुड़ी इस सप्ताह की सबसे बड़ी खबर के बारे में। नया नागरिकता कानून इस हफ्ते भी केंद्र सरकार के लिए मुश्किलों का सबब बना रहा। इसके विरोध में हो रही हिंसा पूर्वोत्तर में थमी तो देश के कई दूसरे हिस्सों में शुरू हो गई। कर्नाटक के मैंगलुरु में नागरिकता कानून के विरोध में हुई हिंसा ने गुरुवार को 2 लोगों की जान ले ली। इसी दिन उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में भी हिंसा हुई, जिसमें एक व्यक्ति की मौत हो गई। विरोध प्रदर्शन कर रहे सैकड़ों लोगों को हिरासत में भी लिया गया। इनमें चर्चित इतिहासकार रामचंद्र गुहा, सीपीएम नेता सीताराम येचुरी और स्वराज अभियान के अध्यक्ष योगेंद्र यादव शामिल हैं। इस कानून में पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से भारत आने वाले गैर मुस्लिमों को आसानी से नागरिकता देने का प्रावधान है। इस हफ्ते अंतर्राष्ट्रीय जगत की सबसे बड़ी खबरों में से एक अमेरिका से आई। वहां के निचले सदन हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स ने राष्ट्रपति Donald Trump के खिलाफ महाभियोग को मंजूरी दे दी। अब ये मामला अगले महीने संसद के ऊपरी सदन यानी सेनेट में जाएगा। हालांकि वहां Donald Trump की रिपब्लिकन पार्टी का नियंत्रण है, इसीलिए Donald Trump को उनके पद से हटाए जाने की संभावना ना के बराबर है। Donald Trump ऐसे तीसरे अमेरिकी राष्ट्रपति हैं जिनके खिलाफ महाभियोग को मंजूरी दी गई है। उन पर आरोप है कि उन्होंने अगले चुनाव में अपने संभावित प्रतिद्वंदी जो बिडेन की छवि खराब करने के लिए यूक्रेन से मदद मांगी थी। इस हफ्ते खेल की दुनिया की सबसे बड़ी खबर क्रिकेट से जुड़ी है। भारतीय स्पिनर कुलदीप यादव एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 2 हैट्रिक्स लेने वाले पहले भारतीय गेंदबाज बन गए। उन्होंने बुधवार को वेस्टइंडीज के खिलाफ दूसरे वनडे में ये कारनामा किया। उनके शानदार प्रदर्शन की बदौलत भारत ने वेस्टइंडीज को 107 रनों से हरा दिया। इससे पहले कुलदीप यादव ने करीब 2 साल पहले ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ कोलकाता में हैट्रिक बनाई थी।
श्रीलंका के लसित मलिंगा तीन हैट्रिक्स के साथ इस लिस्ट में सबसे ऊपर हैं। अंत में बात कारोबार जगत की। इस हफ़्ते national company law appellate tribunal यानी एनसीएलएटी ने एक बड़ा फैसला सुनाया। उसने साइरस मिस्त्री को टाटा समूह के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में बहाल करने का आदेश दिया। एनसीएलएटी ने इस पद पर टाटा समूह के नटराजन चंद्रशेखरन की नियुक्ति को अवैध करार दिया। 2016 में साइरस मिस्त्री को अचानक उनके पद से हटा दिया गया था। कंपनी के डेढ़ सदी के इतिहास में यह पहली बार था जब इसके किसी मुखिया को इस तरह हटाया गया था। साइरस मिस्त्री ने इसके खिलाफ पहले एनसीएलटी और फिर एनसीएलएटी का दरवाज़ा खटखटाया था। टाटा समूह एनसीएलएटी के इस निर्णय के खिलाफ अगले कुछ दिनों में सुप्रीम कोर्ट जा सकता है। सत्याग्रह डॉट कॉम पर आप देख रहे हैं 7 दिन। अब जानने की कोशिश करते हैं कि क्यों आरटीआई के दुरुपयोग की जो आशंका मुख्य न्यायाधीश को है, उसे मोदी सरकार सही नहीं मानती।
बीते सोमवार को सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस एसए बोबड़े ने एक याचिका की सुनवाई करते हुए कहा कि कुछ लोग आरटीआई एक्ट का ब्लैकमेल और उगाही के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट का यह भी कहना था कि इस कानून के तहत ऐसे लोग सूचनाएँ मांग रहे हैं जिनका उनसे कोई लेना देना ही नहीं है और इसे रोकने की दिशा में सोचा जाना चाहिए। ये दिलचस्प है कि मोदी सरकार सुप्रीम कोर्ट की इस राय से इत्तेफाक नहीं रखती, बल्कि पिछले लगभग एक साल में कम से कम दो बड़े केंद्रीय मंत्री आरटीआई कानून की जमकर तारीफ कर चुके हैं। पिछले साल दिसंबर में केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह का कहना था कि आरटीआई कानून के बेजा इस्तेमाल को लेकर सरकार के पास कोई जानकारी नहीं है। उन्होंने इसके साथ लोकसभा को यह भी बताया था कि आरटीआई एक्ट में ही इसका दुरुपयोग रोकने के प्रावधान भी हैं। इसी साल केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah ने भी आरटीआई को भारत की लोकतांत्रिक यात्रा में एक बहुत बड़ा मील का पत्थर बताया था। उन्होंने ये बात केंद्रीय सूचना आयोग के चौदहवें वार्षिक समारोह में कही थी। यहाँ पर दिए अपने भाषण में गृह मंत्री ने आरटीआई कानून की तारीफ करते हुए कहा कि इसने प्रशासन और जनता के बीच अविश्वास की खाई को पाटने का काम किया है और इसका दुरुपयोग बहुत कम और सदुपयोग बहुत ज्यादा हुआ है। मुख्य न्यायाधीश ने सुनवाई के दौरान ये भी कहा था कि उन्हें किसी ने बताया था कि महाराष्ट्र सरकार के मंत्रालय इस कानून के कारण पंगु हो गए हैं, जबकि गृह मंत्री ने अपने भाषण में आरटीआई के बेजा इस्तेमाल की संभावनाओं का जिक्र तो किया, लेकिन ये भी कहा कि इससे पारदर्शिता बढ़ी है, भ्रष्टाचार कम हुआ है और शासन की गति बढ़ी है।
सत्याग्रह डॉट कॉम पर आप देख रहे हैं 7 दिन। अब जानते हैं कि इस हफ्ते रिलीज हुई फिल्म दबंग 3 कैसी है।
इस शुक्रवार दबंग सीरीज की तीसरी कड़ी दबंग तीन सिनेमा के पर्दे पर पहुंची है। इसका निर्देशन प्रभुदेवा ने किया है और मुख्य भूमिकाएं सलमान खान, सोनाक्षी सिन्हा, अरबाज खान और कन्नड़ सुपरस्टार सुदीप ने निभाई हैं। सात साल बाद पर्दे पर लौटे कॉमिक कॉप चुलबुल पांडे की इस वापसी में कुछ नया ना होना निराश करता है और बगैर पटकथा की इस फिल्म को सलमान खान का अभिनय और एक्शन भी असरदार नहीं बना पाया है। इस पर आई कुछ और टिप्पणियों पर गौर करें तो इंडियन एक्सप्रेस पर शुभ्रा गुप्ता कहती हैं कि दबंग तीन से चुलबुल पांडे की चुलबुलाहट गायब है। वहीं एनडीटीवी के लिए सैबल चैटर्जी लिखते हैं कि हर फ्रेम में सलमान खान का दिखना ही इस फिल्म की सबसे बड़ी खामी है। स्क्रॉल पर नंदिनी रामनाथ फिल्म में महिला सशक्तिकरण की कुछ बातें शामिल किए जाने का जिक्र करती हैं और पिंक विला के मुताबिक लॉजिकल एंटरटेनमेंट से दूरी बनाकर रखने वाली ये फिल्म केवल सलमान खान के प्रशंसकों के लिए है। सत्याग्रह की तरफ से इसे डेढ़ स्टार।
Satyagrah डॉट कॉम पर आप देख रहे हैं 7 दिन। अब जानते हैं इस हफ्ते सबसे चर्चित रहे लोगों में से एक के बारे में। नागरिकता कानून पर उठे विवाद के बीच इस हफ्ते अचानक बीसीसीआई अध्यक्ष सौरव गांगुली की बेटी सना गांगुली सुर्खियों में आ गई। उन्होंने इंस्टाग्राम पर मशहूर लेखक खुशवंत सिंह की किताब द एंड ऑफ इंडिया के एक अंश का जिक्र किया। इसमें कहा गया था कि हर फांसीवादी शासन को फलने फूलने के लिए ऐसे समुदायों की जरूरत होती है जिनको वो राक्षस के रूप में पेश कर सके। 18 साल की सना गांगुली की इस पोस्ट को केंद्र में सत्ताधारी मोदी सरकार से जोड़कर देखा गया। इसके बाद सौरव गांगुली ने अपील की कि उनकी बेटी को इस विवाद में ना घसीटा जाए। उनका कहना था कि सना अभी छोटी हैं और उन्हें राजनीति की समझ नहीं है। सत्याग्रह डॉट कॉम पर आप देख रहे थे 7 दिन। अगले हफ्ते आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।